हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। क्लास ट्वेल्थ मैथ्स एनसीईआरटी में अवकल समीकरण पढ़ा रहे हैं। इसके पहले जो भी वीडियो हैं वो आपको प्लेलिस्ट में क्रम से मिल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और इस प्रश्नावली के लास्ट वीडियो स्टूडेंट, इसके बाद हम अगले प्रश्नावली पर चलेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, y बराबर दे के रखा है a cos log x plus b sine log log x. तो अवकल समीकरण x square d square y upon d x square plus x d y upon d x plus y बराबर जीरो का एक हल है, ये अपन को प्रूव करना है। कुल मिलाकर के इस वक्र के माध्यम से हमको ये समीकरण बनाना है या कि दो बार अवकलन करके इस पे लेफ्ट हैंड साइड पे वैल्यू रखना है तो राइट हैंड साइड ले आना है। तो हल करते हैं x के सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, क्या करने पर, अवकलन करने पर, अवकलन करने पर। चलिए अवकलन कर दीजिए, d y upon d x बराबर डी अपान डी एक्स कितना हो जाएगा, a cos log x plus b sine log x. ठीक, ये हो गया आपका अवकलन। चलिए अवकलन करते हैं स्टूडेंट, डायरेक्ट करते हैं ना। यहाँ पर जैसे कॉस टी का माइनस साइन टी होता है, माइनस साइन टी यानी लॉग एक्स, फिर एक लॉग एक्स या उसका अवकलन होगा तो एक बटे एक्स हो जाएगा। यहाँ पर जैसे साइन है तो साइन का होता है कॉस टी, तो कॉस लॉग एक्स, और लॉग एक्स का एक बार और अवकलन होगा तो एक बटे एक्स। यहाँ पर टी ना मानकर डायरेक्ट प्रोसेस किए हैं क्योंकि लंबा चौड़ा हो जाता है स्टूडेंट, तो टी अपन ने नहीं माना। यदि यहाँ पर एक्स दोनों में से लेकर इधर ले आए तो x d y upon d x हो जाएगा, इधर हो जाएगा minus a sine log x, ठीक, plus b cos log x. पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर तो ये दो फलन है, पहला फलन दूसरे का अवकलन, दूसरा फलन पहले का अवकलन, एक्स का अवकलन एक हो गया। यहाँ पर देखो डायरेक्ट करते हैं ना, डायरेक्ट यहाँ पे माइनस ए है, साइन का होता है कॉस और फिर लॉग एक्स का एक बट्टे एक्स, फिर कॉस का होता है साइन, तो साइन लॉग एक्स एक बट्टे एक्स। इतना हो गया क्लियर। अब एक्स और एक्स है ना दोनों जगह पक्षांतर करेंगे तो इधर आएगा x square d square y upon d x square plus x d y upon d x. यहाँ पर कितना बचा, माइनस कॉमन ले लो तो बचा a cos log x plus b sine log x. पूरा का पूरा बाई है, पूरा का पूरा बाई है, तो x square d square y upon d x square plus X d y upon d x, और ये वाई माइनस में इधर आकर प्लस हो जाएगा, बराबर जीरो हो गया। यही आपका आंसर आ गया। देख सकते हैं ये चीज़ आ गया क्या? जी हाँ, जो प्रूव करना था अपना हो गया कंप्लीट। ये अवकल समीकरण मिल गया, जो भी वक्र दिया था। जितना बार वहाँ पे अवकलन करना होगा वो वैसे दिया रहता है, जैसे d square y upon d x square, यदि अधिकतम दो बार अवकलन किया गया है तो हमको दो बार अवकलन करना है, आंसर ले आना है। ठीक है, तो ये हो गया आज का पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है आपके लिए, यदि y बराबर e के पावर साइन इनवर्स x हो तो इसके संगत अवकल समीकरण की रचना करनी है। इसमें दिया गया वक्र है y बराबर e की पावर साइन इनवर्स x, कितना दे के रखा है, y बराबर e की पावर साइन इनवर्स x। अवकल समीकरण निकालना है तो अवकलन करते हैं, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन करने पर तो कितना हो जाएगा d y upon d x और यहाँ d अपान डी एक्स एक पावर साइन इनवर्स एक्स। ठीक, जैसे एक पावर टी का एक पावर टी ही होता है, यानी एक पावर साइन इनवर्स एक्स का एक पावर साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा, और साइन इनवर्स एक्स का अवकलन होता है one upon under root one minus x square. यदि इसको पक्षांतर कर दिया जाए इधर, इसको इधर पक्षांतर कर दें तो यहाँ भाग में इधर आके गुणा में हो जाएगा, one minus x square d y upon d x हो गया, बराबर एक पावर साइन इनवर्स एक्स हो गया। यही आपका आगे स्टूडेंट, यदि चाहो तो यहाँ पे वाई का वैल्यू रख दो, under root one minus x square d y upon d x बराबर वाई, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, one minus x square d y upon d x minus y बराबर जीरो। जी हाँ, ये आपका भैया अवकल समीकरण आ चुका है। देख सकते हैं सिंपल तरीके से, कुछ भी कठिन नहीं स्टूडेंट। मिलता जुलता एक और क्वेश्चन करते हैं इसी प्रकार। तो देखिए सेम क्वेश्चन है, यहाँ पर y बराबर एक पावर साइन एक्स था, साइन इनवर्स एक्स था, यहाँ पर कांस्टेंट के रूप में m है और जिसको बोल के रखा है ये प्रूव करना है। इंपॉर्टेंट है इसलिए करा रहा हूँ स्टूडेंट, है ना, और बहुत ही मजा आएगा, चिंता की जरूरत नहीं, बहुत कठिन भी नहीं है, आसानी से सीखेंगे। तो आपको क्या करना है, अवकलन करना है d y upon d x, यहाँ पे डी अपान डी एक्स कर देंगे, एक power m sine inverse x. यदि पूरे को टी माने, इस पूरे को टी माने तो एक पावर टी का एक पावर टी होगा, फिर m कांस्टेंट है वो तो सामने आएगा, और साइन इनवर्स एक्स का एक बार और अवकलन होगा तो one upon under root one minus x square हो जाएगा। ये जो भी नीचे स्टूडेंट इधर आके गुणा में हो जाएगा तो कितना हो जाएगा under root one minus x square d y upon d x. यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना है, कुछ लॉजिकल चीज़ अपन करेंगे डायरेक्ट, ये घात में है साइन इनवर्स एक्स, पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर d upon d x under root one minus x square d y upon d x हो जाएगा, दो फलन है, और d upon d x m एक power m sine inverse x ये हो जाएगा। ठीक है, पहला फलन दूसरे का अवकलन दूसरा फलन पहले का अवकलन, अच्छा दूसरा फलन ना पहले का अवकलन, इसका अवकलन करो तो रूट एक्स का one upon two root x, फिर वन माइनस एक्स स्क्वायर का अवकलन होगा तो वन का जीरो और एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स, इतना डायरेक्ट होता है। यहाँ पर एम तो एम कांस्टेंट है, एक पावर टी का एक पावर टी ही होता है, फिर एम कांस्टेंट है, साइन इनवर्स का one upon under root one minus x square. इतनी लंबी प्रोसेस है। इसका मल्टीप्लाई इधर करेंगे, इसका मल्टीप्लाई नीचे का मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो ये रूट रूट से हट जाएगा तो वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, d square by upon d x square हो जाएगा। ये इधर आके मल्टीप्लाई तो कट जाएगा तो बचेगा दो, तो दो देखिएगा प्लस है तो plus d y upon d x है, यहाँ पर बचेगा दो और यहाँ पर बचेगा माइनस दो एक्स, दो से दो कैंसिल, यहाँ पर बचा है एम, एम और एक एम और स्क्वायर, एक power m sine inverse x. चलिए आगे देखते हैं, one minus x square d square by upon d x square, फिर यहाँ पर कितना बचा आपके पास एक्स है ना, तो minus x d y upon d x, और इधर यदि इसको लाएं इधर तो माइनस एम स्क्वायर पूरा का पूरा ये बाई है तो बाई बराबर जीरो, यही आपका आंसर आ चुका है। कुछ चीज़ें डायरेक्ट करते हैं स्टूडेंट, डायरेक्ट भी करना सीखें, डायरेक्ट करेंगे तो आपका कुछ ना कुछ है ना कम समय में सॉल्व हो जाएगा। यदि इसको डायरेक्ट नहीं करते, हर जगह टी मानते, लंबा प्रोसेस लगाते तो और ज़्यादा मिनट लग सकता है। तो यहाँ पर आप इतना डायरेक्ट करेंगे पूरे के पूरे बराबर नंबर मिलेंगे। ये नहीं है कि आप डायरेक्ट कर रहे हैं तो नंबर कटने के चांसेस है, किसी भी प्रकार के नंबर कटने के चांसेस नहीं है। तो आखिरी क्वेश्चन है स्टूडेंट, देख सकते हैं कि सिद्ध कीजिए कि y बराबर a cos four x plus b sine four x अवकल समीकरण d square y upon d x square plus सोलह वाई बराबर जीरो का हल है। ये अपन को प्रूव करना है, ठीक है। अब दिया गया वक्र है y बराबर a cos four x plus b sine four x, अवकलन करेंगे तो d y upon d x हो जाएगा, यहाँ पे डी अपान डी एक्स हो जाएगा, a cos four x plus b sine four x, ठीक। तो यहाँ पर d y upon d x है तो रहने दीजिए, और यहाँ पर अवकलन कीजिए, कास टी का सॉरी कास टी का साइन टी होता है, है ना, और माइनस में होता है, चार कांस्टेंट है तो सामने आ जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा साइन टी का कॉस टी, चार कांस्टेंट है तो चार सामने आ जाएगा। कितना हो गया d y upon d x. हमको दो बार अवकलन करना है, तो चलिए एक बार पूरा विधिवत लिख देते हैं। पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, पुनः एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर अवकलन करने पर तो कितना हो जाएगा d square y upon d x square, इधर हो जाएगा d upon d x minus four a sine four x plus four b cos four x. देखिएगा चार कांस्टेंट सामने का, चार चौको सोलह, चार चौको सोलह माइनस तो माइनस ए तो ए, साइन का होता है कास टी, यहाँ पे माइनस हो जाएगा क्योंकि कास का अवकलन होता है माइनस साइन, और चार कांस्टेंट बाहर आएगा, चार चौको सोलह, बी कास को हो जाएगा साइन फोर एक्स। इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है, तो सोलह कॉमन आ रहा है तो सोलह कॉमन ले लो, तो बचेगा आपके पास a cos four x plus b sine four x. ये पूरे का पूरा क्या है भैया, ये बाई है, ये माइनस में इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो ये इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा अगले स्टेप में, तो आपका आ जाएगा d square y upon d x square plus सोलह वाई इक्वल जीरो। देख सकते हैं आपका करेक्ट आंसर आ चुका है जो आपको है ना प्रूव करना था। तो इस प्रकार से स्टूडेंट आप लोग है ना क्रम बाई क्रम सभी प्रश्नों को करेंगे और ये एक्सरसाइज हो जाता है कंप्लीट। अगला एक्सरसाइज कराएंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और आसानी से आप कर पाओगे। तो आशा और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।